हेलो स्टूडेंट, आज आप लोग को क्लास टेंथ का फिजिक्स चैप्टर नंबर थ्री पढ़ाया जाएगा, जो कि इससे पहले part one and part two videos पढ़ाया जा चुका है। और इस चैप्टर का नाम आप लोग पहले से जानते हैं कि प्रकाश का अपवर्तन, जिसे इंग्लिश में रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट बोलते हैं। और उम्मीद है कि उन दोनों वीडियोज़ को आप लोग देखे होंगे और बहुत ही बे, बेस्ट तरीके से समझे होंगे। तो आज आप लोग को सघन माध्यम, विरल माध्यम और प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता पढ़ाया जाएगा और कुछ फार्मूला के बारे में भी बताया जाएगा, जिससे कि अगले टर्न अगले वीडियोज में आप लोग को न्यूमेरिकल आसानी से समझाया जा सके। ये जो सघन माध्यम है या विरल माध्यम है, इसको एक परिभाषा दिया गया था इससे पहले। आज सघन माध्यम और विरल माध्यम का दूसरा परिभाषा हम लोग समझेंगे, तो समझिएगा। इन सघन माध्यम और विरल माध्यम को समझने के लिए हमको एक फिगर बनाना होगा, जो कि प्रकाश का अपवर्तन वाला जब हेडिंग समझाए थे तो उसमें एक फिगर बनाया था, उसी फिगर के जरिए यहाँ पर दोबारा सघन और विरल माध्यम को हम लोग समझेंगे। जैसे मान लेते कि यह एक कांच है, यह क्या है, कांच है, ठीक, और बाहर क्या है, वायु रहेगा, और वायु से प्रकाश अब कांच में जा रहा है, तो जैसे ही कांच में जाएगा तो यहाँ अभिलंब है आपका, इस अभिलंब से देखिए क्या होता है, इसको सीधे ऐसे जाना चाहिए तो सीधे लेकिन जाता नहीं है, अभिलंब की ओर झुक जाएगा, अभिलंब की ओर क्या हो जाएगा, झुक जाएगा। तो यहाँ जो कोण बनेगा उसे कहते हैं आपतन कोण आई, और यहाँ जो कोण बनता है इसे कहते हैं परावर्तन कोण आर। आप लोग जानते हैं परावर्तन कोण आर है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ परावर्तन कोण आर है। लेकिन यह जो किरण है आपका, यह जो आ रही है इस कांच पर, तो इसे कहते हैं आपतित किरण, और यह जो अपवर्तित हो गई, अपने मार्ग से विचलित हो गई है, इसे कहते हैं अपवर्तित किरण। मतलब यह आपतित किरण है और यह अपवर्तित किरण है। तो अब इसी के माध्यम से हमको समझना है और इसी के बारे में जिक्र करना है, ठीक। बोला कि यदि अपवर्तित किरण, अपवर्तित किरण यह दिखाई दे रहा है ना, यदि यह अपवर्तित किरण आपतित किरण के तुलना में, सापेक्ष मतलब होता है तुलना में, यदि यह अपवर्तित किरण इस आपतित किरण के तुलना में या सापेक्ष अभिलंब की ओर झुक जाए, ये जो बीच में अभिलंब है इसकी ओर क्या हो जाए, झुक जाए, कौन, अपवर्तित किरण। यदि यह अपवर्तित किरण इस आपतित किरण के कंपैरिजन में या उसके सापेक्ष या उसके तुलना में अभिलंब की ओर झुक जाए तो तो जो दूसरा माध्यम होगा, यह दूसरा माध्यम है, तो दूसरा माध्यम जो होगा पहले माध्यम के सापेक्ष सघन माध्यम कहलाता है। यदि अपवर्तित किरण अभिलंब की ओर झुक गया है तो यह जो दूसरा माध्यम होगा पहले माध्यम के सापेक्ष क्या कहलाएगा, आपका यह सघन माध्यम कहलाएगा। वही लिखा गया, यदि अपवर्तित किरण आपतित किरण के तुलना में या सापेक्ष अभिलंब की ओर झुक जाए तो दूसरे माध्यम को, या जो दूसरा माध्यम है इस दूसरे माध्यम को पहले माध्यम के तुलना में या पहले माध्यम के सापेक्ष सघन माध्यम कहते हैं। यह तो सघन माध्यम हो गया। और ठीक इसी प्रकार विरल माध्यम का भी परिभाषा दिया गया है कि यदि अपवर्तित किरण, मतलब यही अपवर्तित किरण आपतित किरण के तुलना में या इसके सापेक्ष अभिलंब से दूर हट जाए, यदि यही अपवर्तित किरण इस अभिलंब से दूर हट गया होता, मतलब उस साइड में चला गया होता है, यहाँ पे चला गया होता, अभिलंब से दूर हट जाए तो उस समय यही दूसरा माध्यम पहले माध्यम के सापेक्ष क्या कहलाता, विरल माध्यम कहलाता। यदि यह अपवर्तित किरण अभिलंब से दूर हट जाता तो इस दूसरे माध्यम को पहले माध्यम के, के तुलना में या कंपैरिजन में क्या कहते हैं हम लोग, विरल माध्यम कहते हैं। तो उम्मीद है कि आप लोग सघन माध्यम और विरल माध्यम दोनों का डिफिनेशन क्लियर किए होंगे। और सघन माध्यम को इंग्लिश में डेंसर मीडियम बोलते हैं और विरल माध्यम को रेयर मीडियम बोलते हैं। अब हमको समझना प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता, और इसको अगले चैप्टर में भी पढ़ाया गया था, लेकिन वहाँ पर प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता और यहाँ पर थोड़ा सा बस अंतर है, लेकिन दोनों का, दोनों का जो सिस्टम है, दोनों का जो व्यवस्था है, दोनों एक ही है। लेकिन यहाँ पर इसका प्रयोग करके हम लोग फार्मूला का डेरिवेशन करेंगे। और वहाँ जो प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता हुआ था वो प्रकाश के परावर्तन में हुआ था, लेकिन यहाँ जो प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता होगा यह होगा प्रकाश के अपवर्तन वाले चैप्टर में, मतलब कि अपवर्तन की घटना में। ठीक, तो इसको हटाते हैं और इसी फिगर के माध्यम से, इसी फिगर के माध्यम से इसको आप समझते हैं। देखिए प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता हमको समझना है, तो मान लीजिए कि यहाँ एक आपका कांच है, ये आपका क्या है, कांच है, मतलब कि ग्लास, जिसे इंग्लिश में ग्लास कहते हैं, या जी लिख देते हैं केवल। और यहाँ बाहर क्या है, वायु है, और यह किरण आपतित हुआ है यहाँ पर, और यह बीच में क्या है, अभिलंब है। इसको सीधे ऐसे जाना चाहिए था, तो सीधे न जाकर क्या करता, अपने मार्ग से थोड़ा विचलित होता, ऐसे चला जाता है। ठीक, तो यहाँ पर कोण बनता है आपतन कोण आई, और यहाँ कोण जो बनता है उसे क्या कहते हैं, अपवर्तन कोण आर बोला जाता है। या कहीं कहीं, ठीक है, यहाँ पर अपवर्तन कोण क्या है आपका आर है। अब उसके बाद देखिए जब यहाँ किरण आएगा तो यहाँ भी तो अपने मार्ग से विचलित होगा, क्योंकि अब यहाँ से यहाँ तक तक कांच में था, अब यहाँ से जैसे ही बाहर आएगा क्या आ जाएगा, वायु में, तो हमको दोबारा अभिलंब खींचना होगा। तो अब यहाँ देखा जाए तो अब यह किरण हम लोग के उम्मीद के हिसाब से देखा जाए तो ऐसे जाना चाहिए था, लेकिन ऐसे नहीं जाएगा। अब यह कांच से फिर कहाँ आ रहा है, फिर पुनः वायु में आ रहा है, दोबारा आपका वायु में आ रहा है। जब दोबारा वायु में आएगा तो अब यह कांच क्या है, सघन, और वायु क्या है, विरल। तो हम बताया कि जब सघन से विरल में जाएगा तो अभिलंब से दूर हट जाएगा। इस बार अभिलंब की ओर झुकेगा नहीं, अभिलंब से दूर हट जाएगा, ऐसे चला जाएगा। ठीक, आपका यह घटना घटित होता है, मतलब ऐसे सिस्टम पूरा व्यवस्था होता है। लेकिन यदि यहीं पर एक दर्पण रख दें और इस प्रकार से हम दर्पण को रखें कि यह जैसे जहां से आया था वैसे ही आप लोग का ऐसे होते हुए बाहर की ओर निकल जाए, तो यह जो पूरा घटना कहलाएगा उसी घटना को हम लोग कहते हैं प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता। मतलब जैसे यह गया था वैसे ही वापस आ जाएगा, तो वही प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता या रिवर्सिबिलिटी ऑफ लाइट रे कहलाता है। तो अब इसके जरिए से हम एक फार्मूला का डेरिवेशन करेंगे। यहाँ प-, यहाँ से पहले इसमें देखिए, पहले माध्यम से दूसरे माध्यम देखिए क्या हो रहा है कि जब पहले माध्यम से दूसरे माध्यम में कोई प्रकाश जाता है तो उसका जो अपवर्तनांक होता है उसको क्या बोलते हैं, बोलते हैं पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक। वायु से गया तो वायु लिखेंगे, और किसमें गया है, कांच में, तो कांच लिख दिए, कांच मतलब ग्लास, जी से प्रदर्शित करते हैं। तो वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक बराबर आप लोग को बताया गया था। तो यह वाला जो आपका वायु वाला माध्यम है उस कोण को हम लोग आपतन कोण मानते हैं और आपतन कोण को ऊपर लिखते हैं और बटा के, और जिसमें गया होता था, किस किसमें गया है, कांच में गया है, जी वाले में गया है, ग्लास में गया है, तो उसके कोण को, उसके कोण को अपवर्तन कोण मानते हैं। तो अपवर्तन कोण हम लोग को कहाँ लिखते हैं, नीचे लिखते हैं। तो A N G equal to sine I बटा के साइन are हो जाएगा। ठीक, अब इसी प्रकार से जब आपका यह उल्टा कंडीशन हो जाएगा, आपका यह यदि यहाँ से वापस जाने लगेगा, यदि यहाँ पे देखा है तो वापस जाएगा, तो उस कंडीशन में अब कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक होगा। यहाँ पर तो वायु से कांच में गया था तो वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक था, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक था, मतलब जिसमें जाता है उसको अपवर्तनांक बोलते हैं, और जहां से जाता है उसके सापेक्ष लिया जाता है। तो वायु से गया था और जिसके सापेक्ष होता है उसको हमेशा पहले लिखते हैं, और जिसका अपवर्तनांक होता है उसको हमेशा बाद में लिखते हैं। यह याद रखिएगा, पुनः बोल देते हैं, रिपीट कर देते हैं। जिसके सापेक्ष होता है मतलब जहाँ पे गया होता है या जिसके सापेक्ष होता है उसको आगे लिखते हैं, और जिसमें गया होता है या जिसका अपवर्तनांक होता है उसको पीछे की ओर लिखा जाता है। इसे बोलते हैं वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। ए से वो एयर हो जाएगा मतलब वायु, और जी से हो जाएगा ग्लास मतलब कांच, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। और जब पुनः यह घटना रिवर्सिबिलिटी मतलब प्रकाश की उत्क्रमणीयता की घटना होती है तो उस कंडीशन में क्या होगा कि अब प्रकाश किरण यहाँ से उस साइड जाएगा, तो इसका मतलब कि अब इसके सापेक्ष हो जाएगा। किसके सापेक्ष हो जाएगा, तो लिखेंगे उत्क्रमणीयता के उपरांत, या सीधे बोल रहे हैं कि यह नाम थोड़ा सा लिख देते हैं, आप लोग को क्लियर रहेगा, ए बी सी। अब बी सी क्या हो जाएगा, अब बी सी आपतित किरण हो जाए तो यदि बी सी यदि बी सी क्या हो जाए, आपतित किरण हो जाए, ऐसे आपतित किरण आपका ए बी था, लेकिन अब क्या हो जाएगा, यह बी सी जो है आपतित किरण, बी सी न लिखे सी बी लिखा जाए तो और बेटर समझ में आएगा, सी बी, बी सी भी कोई दिक्कत नहीं था। यदि सी बी आपतित किरण हो जाए, सी बी आपतित किरण हो जाए, यदि सी बी आपतित किरण हो जाए तो इसका मतलब यह क्या हो जाएगा, तब अपवर्तित किरण हो जाएगा। लेकिन जब यह आपतित किरण होगा तो इस कंडीशन में यह क्या होगा, आपतन कोण होगा, आर इस समय आपतन कोण हो जाएगा, और आई जो होगा इस कंडीशन में यह अपवर्तन कोण हो जाएगा क्योंकि यह अपवर्तित किरण हो गया है। अब यह क्या हो गया, आपतित किरण हो गया, तो तीर का निशान ऐसे लगा देंगे और यह इधर से बाहर निकल जाएगा। तो तीर का निशान मोटा पड़ जा रहा है, हल्का से कर रहे हैं, ठीक। अब यदि यह आपतित किरण हो जाएगा तो यह अपवर्तित किरण हो जाएगा, तो इसका मतलब यह आपतन कोण हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा, अपवर्तन कोण हो जाएगा। तो अब कांच से जा रहा था, इसका मतलब कांच के सापेक्ष अपवर्तनांक किसका, तो किसका, तो जिसमें जाता है तो किसमें गया है, वायु में। तो इस कंडीशन में साइन आई लिखते हैं, आई मतलब आपतन कोण लिखते हैं, तो इस समय आपतन कोण क्या हो गया, आर हो गया, जिसमें से प्रकाश, जिस माध्यम से प्रकाश आता है तो उस, उस वाले कोण को हम लोग आपतन कोण कहते हैं। तो आपतन कोण इस समय आर हो गया, और बटा के साइन अपवर्तन कोण होता नीचे, तो इस कंडीशन में जो आई वाला हो गया वो अपवर्तन कोण हो गया, तो अपवर्तन कोण हो गया आई, ये इक्वेशन सेकेंड हो जाएगा। तो अब समीकरण एक और समीकरण दो का क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। समीकरण एक व समीकरण दो के गुणनफल से, के गुणनफल से, थोड़ा सा इसको देखते हैं कि यह स्पष्ट आ रहा है कि नहीं वीडियो में, ठीक है। तो जब इन दोनों गुणनफल करेंगे तो हो जाएगा ए एन जी गुणे जी एन ए, मतलब लेफ्ट का लेफ्ट में गुणा करेंगे और राइट का राइट में। तो राइट वाले में इसमें यह है तो पहले इसको लिख लें फिर गुणे इसको लिख लें, तो हो जाएगा साइन आई बटा के साइन आई बटा के साइन are गुणे साइन आर बटा के साइन आई हो जाएगा, ठीक। तो साइन आई से साइन आई कट जाएगा, साइन are से साइन आर कट जाएगा, तो पूरा पूरा कट गया तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। हमको लग रहा है थोड़ा नीचे नहीं दिखाई दे रहा होगा, हो सकता है नहीं, अभी तक तो दिखाई दे रहा है। चलिए ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया है आपका। A N G into G N A बराबर क्या आ गया, वन आ गया। इसको थोड़ा सा अब हम लिख देते हैं यहाँ पर, तो हो जाएगा आप लोग का ए एन जी गुणे जी एन ए बराबर वन।
बराबर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसका मतलब कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक गुणे कांच के सापेक्ष वायु, जो आगे रहता है उसको सापेक्ष बोलते हैं और जो पीछे रहता है उसको अपवर्तनांक बोलते हैं। तो वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक गुणे कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक बराबर वन होता है। इसका मतलब कि उन दोनों का उल्टा करके गुणनफल कर दिया जाए तो उसका गुणनफल जो होता है वन के बराबर होता है। तो यहाँ से एक फार्मूला बनेगा ए एन जी बराबर हो जाएगा one upon G N A. मतलब कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक जो होता है वह कांच के सापेक्ष वायु के अपवर्तनांक के व्युत्क्रमानुपाती होता है, मतलब उल्टा होता है। यही हमको डेरिवेशन करना था, क्योंकि इसका जो सूत्र में बहुत ज़्यादा प्रयोग होने वाला है। जब न्यूमेरिकल लगाएंगे तो इसका क्लियर करेंगे उस समय। यह तो कहीं पूछता नहीं है, इसके बारे में हो सकता है ट्वेल्थ लेवल पर पूछा जाता है, लेकिन यहाँ पर कोई पूछता नहीं है हाई स्कूल के लेवल पर। तो वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक जो होगा वह कांच के सापेक्ष वायु के अपवर्तनांक का व्युत्क्रमानुपाती होगा। ठीक, अब इसी से यदि यहाँ पर तो दो माध्यम लिया गया, यदि यह माध्यम तीन हो, जैसे आपका हो जाए वायु, जल और कांच हो जाए, तो इसको थोड़ा सा कहाँ समझाएं, यहीं समझाते हैं। यदि माध्यम, यदि तीन माध्यम, तीन माध्यम वायु, जल, ये तीन माध्यम वायु, जल और कांच हो, और क्या हो, ये तीन माध्यम वायु, जल और कांच हो, हो तो ये तीन माध्यम वायु, जल और कांच हो तो, तो इस कंडीशन में देखिएगा, तब इस कंडीशन में जो होगा कौन कौन माध्यम है, वायु तो मतलब ए हो जाएगा, और जल मतलब वाटर डब्लू हो जाएगा, और कांच मतलब हो जाएगा ग्लास जी हो जाएगा। तो पहले इन दोनों को लेंगे तो हो जाएगा ए एन डब्लू, मतलब इसकी सहायता जो हम ये डेरिवेशन किए थे बराबर वन, तो यहाँ आपका दो माध्यम हो, चाहे तीन माध्यम हो, चाहे चार माध्यम हो, चाहे पांच माध्यम हो, सबका गुणनफल जो होगा वो बराबर वन ही आएगा। तो वायु के सापेक्ष इस जल का अपवर्तनांक गुणे जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक गुणे, अब इसका जो बचेगा बचा रहेगा पहला उसको हो जाएगा, तो हो जाएगा कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक बराबर वन हो जाएगा। अब इन तीनों गुणनफल हो गया, अब इसको रोककर इन दोनों को उस साइड में भेज देते हैं, तो हो जाएगा डब्लू एन जी बराबर हो जाएगा वन बटा के ए एन डब्लू गुणे जी एन ए, तो हो जाएगा डब्लू एन जी बराबर हो जाएगा, यदि हम इसको ऊपर भेजें तो वन बटा जी एन ए, वन बटा जी एन ए बराबर देखें कि ए एन जी आया है, वन बटा जी एन ए को हम ए एन जी लिख देंगे तो ऊपर लिख देंगे ए एन जी, अब बटा क्या था ए एन डब्लू। अब कभी भी वायु के सापेक्ष रहता है तो इस वायु को लिखिए चाहे ना लिखिए उसको कोई दिक्कत नहीं होता है। तो इसका मतलब हो जाएगा डब्लू एन जी बराबर हो जाएगा एन जी बटा के एन डब्लू। यह फार्मूला भी आप लोग जानते रहिएगा, इसका भी बहुत ज़्यादा प्रयोग होगा। डब्लू एन जी बटा बराबर एन जी बटा के एन डब्लू, इसका मतलब कि कांच जल के सापेक्ष, जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक बराबर होगा, इसे क्या कहते हैं, ए होता है, यहाँ पर ए लिखिए चाहे मत लिखिए, माना जाता है। इसका मतलब वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक बटा के वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक हो जाएगा। इसका मतलब यह जो पीछे वाला रहता है उसको ऊपर लिख देते हैं और जो आगे वाला होता है उसको एन लगाकर नीचे वाला लिख दिया जाता है। यदि यहीं पर रहता आपका जैसे में वन एन टू रहता, वन एन टू रहता तो फार्मूला क्या बनता है, N two by N one बनता। इसका आगे न्यूमेरिकल में प्रयोग होगा इसलिए बताया जा रहा है। वन एन टू कहीं लिखा रहेगा तो इसको हम N two by N one लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो आप लोग को यह अच्छी तरह से स्पष्ट रूप से समझ में आया होगा। तो आगे देखते रहिएगा कि आगे न्यूमेरिकल के लिए क्या-क्या फार्मूला की आवश्यकता होगी। तो यह जितने भी सिस्टम पढ़ाए गए हैं, जितने भी व्यवस्था पढ़ाए गए हैं, यह सब न्यूमेरिकल में बहुत ज़्यादा प्रयोग होने वाले हैं। और खासकर यह one N two equal to N two by N one, और उसके बाद आप लोग को यह फार्मूला भी बताया गया था। तो इस फार्मूला का यहाँ पर ए और जी नहीं लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। एन बराबर साइन आई बटा साइन आर आप लोग जानते ही हैं, एन बराबर साइन आई बटा साइन आर एक फार्मूला यह था। और एक फार्मूला आप लोग को ये बताया गया था, बहुत ही मोस्ट फार्मूला है, माध्यम का अपवर्तनांक, माध्यम का अपवर्तनांक बराबर होता है वायु या निर्वात में प्रकाश की चाल। तो हम खाली वायु लिख दे रहे हैं, वायु में प्रकाश की चाल, वायु में प्रकाश की चाल और बटा के यहाँ जो भी माध्यम यहाँ लिखेंगे, यदि जल लिखेंगे तो यहाँ जल लिखेंगे, यहाँ वायु, यहाँ यदि आपका कांच लिखेंगे तो यहाँ कांच लिखेंगे, यदि कोई आयल लिखेंगे तो आयल लिखेंगे, यदि यहाँ कोई लिक्विड लिखेंगे तो यहाँ लिक्विड लिखेंगे, बटा के माध्यम में प्रकाश की चाल, माध्यम में प्रकाश की चाल, ठीक। तो माध्यम का अपवर्तनांक बराबर, यह भी फार्मूला बहुत ज़्यादा फार्मूला सूत्र न्यूमेरिकल में उपयोग होगा। तो माध्यम का अपवर्तनांक बराबर होता है वायु में प्रकाश की चाल बटा के माध्यम में प्रकाश की चाल। तो यहाँ जो भी माध्यम लिखा जाएगा वही माध्यम यहाँ पर भी रहेगा। और वायु में प्रकाश की चाल या निर्वात में प्रकाश की चाल आप लोग जानते हैं कि कितना होता है, तीन गुणे दस घाते आठ मीटर पर सेकेंड। और वायु में प्रकाश की चाल को सी से प्रदर्शित करते हैं, इसका मान होता है तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड। यह भी याद रखिएगा, यह सवाल में दिया नहीं दिया रहेगा अधिकांश, यदि दिया रहेगा तो अच्छी बात है। तो याद रखिए कि माध्यम का अपवर्तनांक बराबर होता है वायु में प्रकाश की चाल बटा के माध्यम में प्रकाश की चाल। अब वायु में जो प्रकाश की चाल होता है या इसी को कहते हैं निर्वात में प्रकाश की चाल, इसको सी से प्रदर्शित करते हैं। सी बराबर होता है तीन गुणे दस बटा आठ मीटर प्रति सेकेंड, या इसी को किलोमीटर प्रति, आ, किलोमीटर प्रति सेकेंड में चेंज करें तो होता है तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड। तो जब भी हम लोग न्यूमेरिकल लगाते हैं तो वह हमेशा एम के एस या एस आई सिस्टम लगाते हैं, इसलिए किलोमीटर प्रति सेकंड में ज़रूरत नहीं है। तो उम्मीद है कि आप लोग को यह जितने भी आज बताए गए डेफिनेशन और कुछ नियम तो आप लोग को अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। और यदि अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा तो आप लोग को न्यूमेरिकल जब समझाया जाएगा तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा और न्यूमेरिकल अगले वीडियो में पढ़ाया जाएगा। तो हो सके तो आप लोग वीडियो, अ, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे हर वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपके यहाँ सरलतापूर्वक पहुँचता रहे और आप लोग उस सभी वीडियोज़ का अच्छी तरह से लाभ उठा सकें। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। Good bye student and friend, thanks watching for videos.